हेलो गाइज वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल एमके बाइलो जी प्रीविस लेक्षर में हमने डिसकस किया था जो हमारे न्यूटिरिशनल बेस्ड बैक्टिरिया थे उनकी क्लासिफिकेशन देखे थी हमने चार टाइप के बैक्टिरिया देखे थे आज की वीडियो मे हम डिसकस करने जा रहे हैं हमारे बैक्टिरिया के अंदर रिप्रोडक्षन कैसे होता है तो गाइज हम वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज सब्सक्राइब करें बेल आइकन को टैप करें जिसे सारी आने वाली वीडियो की नॉट्रिफ केचन आप तक पहुच जाए तो कДаये चलते हैं हम स्टार्ट करते हैं हमारे बैक्टिया में रिपोड़ुक्शन कैसे होता है उसको देखते हैं रिप्रोड़ुक्शन बैक्टिया मेन्ने टू टाबवसे होता है ऐ सेक्षाल मेथशन से और sexual recombination से, तो हम देखते हैं, bacteria reproduce mainly by a sexual method, जो mainly bacteria reproduce करता है, वो sexual method से करता है, and also show sexual recombination, और sexual recombination होता है, उसको भी show करता है, sexual recombination ना मतलब, जो true sexual reproduction होता है, वो absent होता है, true sexual reproduction होता है, जैसे हमार जो वहाँ पर, sexual reproduction में gamit की formation होती थी, वो यहाँ पर नहीं होती, true नहीं होती, तो उसको हम क्या करते है, sexual recombination, तो यह याद रखो कि, ठीक है, तो one by one करके पढ़ेंगे, हम आज की इस वीडियो में, हम only a sexual method पढ़ेंगे, asexual reproduction के बारे में जानते हैं, गाइस, bacteria produce several type of asexual spore, जो bacteria हमारा, वो क्या करता है, कुछ asexual spore produce करता है, जैसे, spore angio spores, uidia, conidia and endospore, ओके, यह कुछ asexual spores हैं, जो bacteria produce करता है, जिसको हम क्या करते है, asexual spores, जबकि, however, the most common mode of asexual reproduction is binary fusion, जबकि, जो हमारा most common mode है, asexual reproduction का, वो हमारा क्या है, binary fusion, जिसको हम आगे पढ़ेंगे, describe करेंगे, ठीक है, अंडर favorable condition of nutrient availability, moisture and temperature, daughter cells may repeat binary fusion many times, and may form a large population, क्या होता है, जब बैक्टिरिया को, बैक्टिरिया को, बैक्टिरिया को favorable condition मिलती है, favorable condition मतलब, उसके according, जो nutrient की availability है, वो present होती है, जो उसका temperature है, ठीक है, वो present होता है, moisture present होता है, तब क्या करता है, जो daughter cell होती है, वो repeatedly क्या होती है, divide करती है, ठीक है, divide करती है, और फिर क्या form कर सकती है, वो एक large population को भी form कर सकती है, बट यह ऐसा नहीं होता, आगे पड़ते हैं, the process gradually slow down and ultimately stop because of, जो क्या होता है, यह अपने पढ़ा था, वो क्या कर सकती है, एक large population को form कर सकती है, बट ऐसा नहीं होता, क्यों नहीं होता, क्योंकि जो process अब ग्रेजुली क्या होती है, slow down होती है, और ultimately stop हो जाती है, ऐसा क्यों हो जाता है, यह देखो, फर्स्ट इसका reason है, shortage of space, space की shortage हो जाती है, second है, lake of nutrient availability, जो nutrient की availability है, वो कम हो जाती है, ठीक है, उनकी lake हो जाती है, थर्ड पैंट है, accumulation of waste product, जो waste product है, वो ज्यादा accumulate हो जाता है, जिससे जो उनका environment है, वो unfavorable हो जाता है, देखो, यहापे making environmental condition unfavorable for growth, जो अगर bacteria है, उनकी large population होगी, उनका waste product है, वो ज्यादा accumulate होगा, ज्यादा accumulate होगा, तो फिर क्या होगा, जो उनका environment condition है, वो unfavorable हो जाएगी, फिर उसकी growth रुख जाएगी, third reason यह था, fourth reason देखो, fourth reason है, development of bacteriophage, bacteriophage एक ऐसा type का organism है, जो क्या करता है, बैक्टिरिया को kill करता है, ठीक है, जो destroy करता है, बैक्टिरिया को, तो इन चार reasons की दुरू, जो बैक्टिरिया है, वो large population क्या है, शो नहीं करते है, वो gradually उनकी जो growth है, वो डुख जाती है, stop हो जाती है, slow down हो जाती है, याद रखो कि, आगे चलो, binary fusion, okay, binary fusion देखते हैं, हम क्या होता है, binary fusion, it is the most common method, ठीक है, जो binary fusion है, most common method है, under favorable condition of temperature, moisture and availability of nutrients, nutrients की availability और temperature और moisture की availability में, ठीक है, जो यह हमारी favorable condition होती है, इसमें हमारा most common method क्या है, binary fusion, जो की हमारे bacteria शो करते है, okay, mature bacterial cell divides into two daughter cells, जो mature bacterial cell होती है, वो दो पार्ट में, two daughter cells में क्या होती है, divide करती है, in this process, the cell division is a mitotic type, यह बात याद रखना काईज, यह very very important point है, okay, यह important point है, जो आपका bacteria cell में binary fusion होता है, उसमें जो cell division होता है, वो आपका a mitotic type होता है, a mitotic type का मतलब, not involving the spindle formation, उसमें spindle formation है, वो involve नहीं होती, okay, तो यह most important है, आप इसको याद रखना है, समझ गए, आगे देखो, binary fusion में क्या है, the binary fusion of bacterial cell involves mainly three step, जो binary fusion है, बैक्टिया के अंदर, उसमें mainly three step होते हैं, first step है हमारा replication in DNA, mesozoom, division and membrane formation, third है हमारा cross valve formation, okay, तो one by one करके हम पढ़ते हैं इस step को, first step देखो, replication of DNA हमारा क्या है, first step है, the bacterial chromosome divides resulting in formation of circular chromosome, जो bacteria का chromosome होता है, वो क्या करता है, वो divide करता है, replicate करता है, फिर क्या form करता है, circular chromosome की formation होती है, okay, formation of circular chromosome, since at one stage, जो first stage है, पहली stage से क्या होता है, जो chromosome appear है, ठीक है, वो कैसा दिखता है, जो chromosome replicate हो है, वो कैसा दिखता है, Greek letter theta, थीटा यहांपर ऐसा होता है एक तो लूद्स क्या कहते हैं थीटा मोडल ऑके लाद रूखो कि जो यह मोडल है स्कों क्या कहते हैं थीटा मोडल ऑके इस मेकर निजम ओफ रैप्लिकेशन वाद सब्सक्राइश के वाद सब्सक्राइबॐ तो आप याद रुखो जो क्रोमोसूम है वो कैसा दिखता है ठेक है जो रेप्लिकेशन के बाद वो थिटा जो ग्रीग लेटर है थिटा ऊके उस शेप का दिखता है जिसलिए इसको मैं कहते है थिटा मोडल ठीक है यह किसने स्गेस्ट किया था सब्से पहले के रने ओके इसल मैं आपको first point समझाना चाता हूँ जो हमारा replication of DNA है देखो यह हमारा first point जो first step है हमारा cell elongate and DNA is replicated यहाँ पर इसमें क्या दिखा रखा है जो हमारा DNA है वो replicate हो रहा है ओके और जो यहाँ पर यह chromosome है ठीक है वो किस shape का है हमारा ऐसे theta shape का है ठीक है दिख रहा हुआ गाई आपको ऐसे theta shape का है तो इसलिए हम इसको कहते है theta model समझ गए यह आपकी पूरी process है second में आपका क्या होता cell wall and plasma membrane begins to divide third process में हमारा cross wall form होती है ठीक है और फिर fourth हमारा क्या है हमारी पूरी cell separate होती है यह आपकी पूरी process है हम second point पर सलते है cell wall ठीक है जो हमारा mesosome division and membrane formation है तो second point देखवा आप the parent chromosome is attached to the mesosome जो parent chromosome है वो क्या होता है mesosome से attach होता है देख़े आप भी लिख रहा है parent chromosome is attached to the mesosome the mesosome begins to divide because of the synthesis of membrane between the DNA mesosome attachment side जो mesosome है वो divide करना start करता है क्यों करता है क्योंकि वहां पर membrane की formation होती है कहां पर DNA mesosome attachment side है उनके बीच में membrane की formation होती है इसलिए वो क्या होता है mesosome वो divide करना start करता है as a result of synthesis of cytoplasmic membrane between the mesosome mesosome के बीच में जो cytoplasmic membrane की synthesis होई है उससे क्या होता है जो mesosome है वो pushed होता है middle में जो daughter cell के middle part में क्या होता है वो pushed होता है राइट आगे देखो because one chromosome is attached to the each chromosome क्योंकि जो एक chromosome है वो each mesosome से attach है इसलिए जो daughter chromosome है वो partially क्या है आपका divide होता है कैसे होता है जो हमारा मिजुजूम है वो इच क्रोमोसोम से अटेच है तो जो डोटर का क्रोमोसोम होगा वो पार्सली दोनों डोटर से न में क्या होगा डिवाइड हो जाएगा ओके ये पैंट था नेक्स देखो अब अब थर्ड पैंट आता है क्रोस वाल फोर्मेशन क्रोस वाल फोर्मेशन में क्या होता है ए पैरिफरल रिंग ओफ प्लाजमा मेंब्रेन इस इन्वेजिनेट्स देखा जो पैरिफरल रिंग है जो बाहर वाली है पलाजमा मेंब्रेन की रिंग वो इन्वेजिनेट्स होती है मतरव कि अंदर की तरफ क्या होती है move करती है, grow करती है continues to grow until that two cells are separated जब तक grow करती है जब तक दोनों cell क्या होती है separate नहीं हो जाती अलग अलग नहीं हो जाती the cell wall material also deposited between the membrane completing that division of cell जो cell wall material है ठीक है, वो deposit होता रहता है जब तक कहां पर होता है जो membrane completing cell है division the cell जो membrane है, वो completely division the cell को divide नहीं कर देती the two events septum and cross wall synthesis occur simultaneously जो two events आपके synthesis of septum and cross wall वो क्या आते है, simultaneously अकर होते है simultaneously चलते है, आपके साथ साथी चलते है तो cross wall formation में ये था आपका mainly जो आपकी peripheral membrane है, plasm membrane वो इन्मेजनेट करेगी जब तक continue growth करती रहेगी जब तक वो क्या होगी, cell separate नहीं होगी और जो cell wall material है वो deposit होता रहता है, कि इसके बीच में membranes के बीच में, ठीक है कब तक, जब तक division of cell नहीं होता ठीक है, the two events septum and cross wall synthesis जो हमारे दो events है, septum और cross wall formation synthesis okay, वो हमारे excitement test नहीं चलती रहते है तो यह आप अपर third point था अब आता है हमारा second endospore यह था हमारा first binary fusion अब second आता है endospore endospore मैं आपको बताता हूँ जो आपकी binary fusion होती है वो आपकी favorable condition में होती है ठीक है, binary fusion जो sexual reproduction mode है, वो आपकी favorable condition में होगी अगर आपकी unfavorable condition होगी availability of nutrients, temperature or moisture नहीं provide होगा बैक्टिरिया को, तब जब वो क्या करेंगे, वो endospore की formation करेंगे तो आप उनको पढ़ने जा रहे है endospore की formation, मतलब endospore की बारे पढ़ने जा रहे है endospore तो देख़ए endospore में क्या है cells of certain bacteria example bacillus, clostridium कुछ बैक्टिरिया है उनकी cell जो जैसे बैक्टिरिया हमारी bacillus और clostridium, उनकी cell है वो क्या form करती है, थिक वाल्ड highly resistant कुछ बोड़ी form करेंगे, inside the cell कुछ बोड़ी form करेंगे, उनको क्या करेंगे, एंडो स्पोर्स करेंगे में बैक्टिरिया आप याद रखो bacillus और clostridium बैक्टिरिया में, जो cell wall है, वो क्या होगा कुछ बोड़ी form करेंगे, inside थिक वाल्ड होगी, वो highly resistant होगी, टिक है वन बैक्टिरियल सैल नॉर्मली produce only a single endospore जो एक बैक्टिरियल सैल है, वो only a key endospore की formation करेंगा, right ? the endospores may be spherical or oval, जो endospore होगा वो spherical हो सकता है या oval हो सकता है, टिक है, shape में और position में, terminal और central हो सकता है, जो याद रखो कि endure spore, central या, oval हो सकता है, टिक है, spherical या oval हो सकता है, और position में وہ terminal और central हो सकता है, एक इसकी main property है endospore कि यह याद रखना आप जो एंडस्पोर होता है वो एंटी-coagulant nature होता है ठीक है एंटी-coagulant nature होता है उसका ऐसा क्यूं होता है क्योंकि वहाँ पर एक chemical present होता है यह याद रखागे आप chemical कौन सा है calcium dipicolonic acid ठीक है इस calcium जो आपका chemical है इस chemical की वज़े से वो highly resistant होता है इल्ट से कुछ acid से तीक है आप जो भी unfavorable condition मान लो उन से resistant होता है यह आपका endospore किसकी विए से इस chemical विए से calcium di picolinic acid तो यह आपका chemical है वो very important है यह आपका type का acid है तो यह cover present होता है कोटेक्स लेयर ओफ वाल में present होता है तो यह था आपका endospore यह कब formation होती है इसके endospore की जब कोई unfavorable condition आती है ठीक है bacteria grow कर रहा है unfavorable condition आगी तो क्या होगा endospore की formation होता है तो यह था आपके sexual type of reproduction जो है sexual mode है बैक्टिया में तो next video में हम पढ़ेंगे guys sexual method sexual recombination है जो हम कहते हैं जो हमारी true sexual reproduction हो अब सेंट होता है ठीक है है तो हम उसको नाम देते है sexual recombination तो next video में करेंगे guys तो guys next video में मिलते हम झाल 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 झाल